युहन्ना रचित सू समचार यदि तु यह काम करता है तो अपने तई जगत पर प्रगट कर, क्योंकि उसके भाई भी उस पर विश्वास नहीं करते थे। तब ईश्वने उनसे कहा मेरा समय अभी तक नहीं आया, परंतु तुम्हारे लिए सब समय है, जगत तुमसे बैर नहीं कर सकता, परंतु वह मुझ इस पर्व में नहीं जाता, क्योंकि अभी तक मेरा समय पूरा नहीं हुआ, वह उनसे ये बाते कहकर गलील ही में रह गया, परंतु जब उसके भाई पर्व में चले गए तो वह आप ही प्रगट में नहीं, परंतु मानो गुप्त होकर गया, सो यहूदी पर्व में उसे यह कहकर ढूनने लगे, कि वह कहां हैं, और लोगों में उसके विशे में चुपके चुपके बहुत सी बाते हुई, कितने कहते थे, वह भला मनुश्य है, और कितने कहते थे, नहीं, वह लोगों को भरमाता है, तो भी यहूदियों के भै के मारे कोई व्यक्ति उसके विशे में खुल कर नहीं बोलता था, और जब पर्ब के आदे दिन बीट गए, तो इश्यू मंदीर में जाकर उपदेश करने लगा, तब यहुदियों ने अचंभा करके कहा, कि इसे बिना पढ़े, विद्या कैसे आ गई? इश्यू ने उन्हें उत्तर दिया, कि मेरा उपदेश मेरा न अपनी ओर से कुछ कहता है, वे अपनी ही बड़ाई चाहता है, परंत जो अपने भेजने वाले की बड़ाई चाहता है, वही सच्चा है, और उसमें अधर्म नहीं. क्या मूसा ने तुम्हें विवस्था नहीं दी? तो भी तुम मेंसे कोई विवस्था पर नहीं चलता. तुम क्यों मुझे मार डालना चाहते हो? लोगों ने उत्तर दिया कि तुझ में दुष्टात्मा है, कौन तुझे मार डालना चाहता है? इश्व ने उनको उत्तर दिया कि मैंने एक काम किया और तुम सब अचंभा करते हो. इसी कारण मूसा ने तुम्हें खतने की आग्या दी है. यह नहीं कि वह मूसा की ओर से है, परंतु बाप दादों से चली आई है. और तुम सब्द के दिन को मनुष का खतना करते हो. जब सब्द के दिन मनुष का खतना किया जाता है, ताकि मूसा की विवस्था की आग्या टलना जाए, तो तुम मुझ पर क्यों इसलिए क्रोध करते हो, कि मैंने सब्द के दिन एक मनुष को पूरी रीती से चंगा किया. मुह देखकर नयाय ना चुकाओ. तब कितने यरुशलेमी कहने लगे, क्या यह वही नहीं, जिसके मार डालने का प्रैत्न किया जा रहा है? परंतु देखो, वह तो खुलम खुला बातने करता है, और कोई उससे कुछ नहीं कहता. क्या संभव है, कि सरदारों ने सच-सच जान लिया है, कि यही मसीह है? इसको तो हम जानते हैं, कि यह कहा का है, परंतु मसीह जब आएगा, तो कोई न जानेगा, कि वह कहा का है. तवीशु ने मंदिर में उपदेश देते हुए पुकार के कहा, तुम मुझे जानते हो, और यह भी जानते हो, कि मैं कहा कहूं, मैं तो आप से नहीं आया, परंतु मेरा भेजने वाला सच्चा है, उसको तुम नहीं जानते. मैं उसे जानता हूँ, क्योंकि मैं उसकी ओर से हूँ, और उसी ने मुझे भेजा है. इस पर उन्होंने उसे पकड़ना चाहा, तो भी किसी ने उस पर हाथ न डाला, क्योंकि उसका समय अब तक ना आया था. और भीड में से भहुतेरों ने उस पर विश्वास किया, और कहने लगे, कि मसीही जब आएगा, तो क्या इससे अधिक आश्चर कर्म दिखाएगा, जो इसने दिखाए? फरीश्यों ने लोगों को उसके विशे में ये बातें चुपके-चुपके करते सुना, और महायाजुकों और फरीश्यों ने उसके पकड़ने को सिपाही भीजे. इस पर ईश्यों ने कहा, मैं थोड़ी देर तक और तुम्हारे साथ हूँ, तब अपने भेजने वाले के पास चला जाओंगा, तुम मुझे ढूनोगे, परन तु नहीं पाओगे, और जहां मैं हूँ, वहां तुम नहीं आ सकते. यहुदियों ने आपस में कहा, यह कहां जाएगा कि हम इसे न पाएंगे, क्या वह उनके पास जाएगा, जो युनानियों में तित्तर बित्तर होकर रहते हैं, और युनानियों को भी उपदेश देगा? यह क्या बात है, जो उसने कही, कि तुम मुझे ढूनोगे, परन्तु न पाओगे, और जहां मैं हूँ, वहां तुम नहीं आ सकते. फिर पर्ब के अंतिम दिन, जो मुख्य दिन है, इश्यू खड़ा हुआ, और पुकार कर कहा, यदि कोई प्यासा हो, तो मेरे पास आकर पिये, जो मुझे पर विश्वास करेगा, जैसा पवित्र शास्तर में आया है, उसके हिर्दे में से जीवन के जल की नदियां बह निक लेंगी, उसने यह वचन उस आत्मा के विशय में कहा, जिसे उस पर विश्वास करने वाले पाने पर थे, क्योंकि आत्मा अब तक न उत्रा था, क्योंकि इश्यू अब तक अपनी महिमा को न पहुचा था, तब भीड में से किसी किसी ने ये बाते सुनकर कहा, सच्मुच यही वह भविश लगता है, और उने कहा, यह मसी है, परंतो किसी ने कहा, क्यों, क्या मसी गलील से आएगा, क्या, पवित्र शास्त्र में यह नहीं आया, कि मसी दावुद के वर्ण से और बैतलहेम गाउं से आएगा, जहां दावुद रहता था, सो उसके कारण लोगों में फूट पड़ी, उन में से कितने उसे पकड़ना चाहते थे, परंतो किसी ने उस पर हाथ न डाला, तब सिपाही, महायाजकों और फरीसियों के पास आए, और उने उनसे कहा, तुम उसे क्यों नहीं लाए, सिपाहीों ने उत्तर दिया, कि किसी मनुष ने कभी ऐसी बातें न की, फरीसियों ने उनको उत्तर दिया, क्या तुम भी भरमाए गए हो, क्या सरदारों या फरीसियों में से किसी ने भी उस पर विश्वास किया है, परंतो ये लोग जो विवस्था नहीं जानते, श्रापित हैं, निकु दिमुस ने जो पहले उसके पास आया था, और उन में से एक था, उन से कहा, क्या हमारी विवस्था किसी व्यक्ती को, जब तक पहले उसकी सुनकर जान न ले, कि वह क्या करता है, दोशी ठेराती हैं, नहों ने उससे उत्तर दिया, क्या तू भी गलील का है, धून और देख, कि गलील से कोई भविश्वक्ता प्रगट नहीं